हाय फ्रेंड्स, आप सभी को Balaji recipes and pearls में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको Carrot halwa बनाना सिखाने वाली हूँ। इसके लिए मैंने लिया है चार ऊटी Carrot और दो चम्मच देसी घी ली हूँ, दो चम्मच poppy seeds लिया है, एक बाउल शुगर ली हूँ और एक बाउल दूध लिए हूँ। इसमें दूध तो इतना नहीं चाहिए, Carrot बॉईल होने के बाद हमें कितना चाहिए उतना हम डाल देंगे। अब हम क्या करते हैं, Carrot को कि किसल किसलना शुरू करते हैं। Carrot को किसल जाने के बाद हम इसे कुकर लेके एक विशल के लिए छोड़ देते हैं। अब मैं कुकर में एक Carrot को डाल रही हूँ। अब मैं इसमें आधा कप दूध डालने वाली हूँ। किसलने के बाद ही पता चलता है वो दूध कितना डालना पड़ता है इसमें। एक आधा कप तो दूध इसमें डालना पड़ता है। थोड़ा दूध ऐसे ही रखी हूँ। अब कुकर को एक विशल के लिए छोड़ देते हैं। ये देखिए, Carrot भी अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है। अब हम क्या करते हैं, एक कढ़ाई लेके गैस ऑन करके उसमें घी डालेंगे। अब हम घी डालने के बाद गर्म होने के लिए छोड़ देते हैं। गरम गरम होने के बाद इसमें poppy seeds डाल देते हैं। ये poppy seeds तो है, ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स है। ये हार्ट के लिए और डायबिटीज़ लोगों के लिए बहुत अच्छी है। Carrot के बारे में आप सभी को पता है। ये poppy seeds को पटने के लिए एक दो मिनट लगते हैं। देखिए अभी कितनी अच्छी तरह से पट रही है।
फटने के बाद इसमें Carrot halwa में आठ दस ड्राई ग्रेप्स डाल रही हूँ। ग्रेप्स को डालने के बाद अब मैं इसमें कुकर से Carrot भी इसमें डाल रही हूँ। अब मैं इसमें शुगर डाल रही हूँ। इसमें तो एक कप शुगर तो नहीं चाहिए। एक कप Carrot हो तो वो बॉईल होने से आधा कप हो जाता है। इसीलिए मैं इसमें थ्री फोर्थ कप शुगर डाल रही हूँ। शुगर को मैं मेल्ट होने के लिए इसमें छोड़ देते हैं। शुगर मेल्ट होने के बाद देखिए मैंने पूरा एक कप शुगर नहीं डाला है, ज़्यादा स्वीट हो जाता है, इसीलिए थ्री फोर्थ कप शुगर उसमें डाली हूँ। अब शुगर तो पूरी तरह से मेल्ट होने के बाद क्या करना है, Carrot को हमने पहले कुकर से डालने से पहले आधा कप दूध इसमें डा, डालकर कुकर को बॉईल करने के लिए रखे थे। वो दूध थोड़ा होता है, इसीलिए क्या करना है, अब अच्छी तरह से बॉईल आ रही है। ये Carrot को एक कढ़ाई के साइड में लेते हैं। बाद में क्या हो जाता है तो थोड़ी सी भी इसमें बची हुई दूध है ना, वो इसके से, से सेंटर में आ जाता है। ये देखिए। ये देखिए, उस अब हम Carrot को एक कढ़ाई के साइड में लेते हैं। इसमें थोड़ी सी भी वो दूध बची हुई ना, उसको ड्राई होने के लिए छोड़ देते हैं। अब ये दो मिनट में ड्राई हो जाता है। दूध तो पूरा ड्राई हो, हो जाने के बाद ये halwa पूरी तरह से रेडी हो जाती है। अभी देखिए थोड़ी सी बची है इसमें, देखिए। देखिए अब पूरी तरह से वो दूध तो ड्राई हो चुकी है। अब हमारा halwa भी रेडी हो चुकी है।
देखिए अब Carrot halwa पूरी तरह से रेडी हो गई। अब मैं इसे सर्व करने वाली हूँ। आपको मेरा यह डिश पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो। Thank you.